जय हिंद। आज पाकिस्तान के लोकतंत्र नहीं बल्कि भ्रष्ट तंत्र के बारे में बता रहे हैं। हम पाकिस्तान का लोकतंत्र नहीं बल्कि भ्रष्ट तंत्र के बारे में इसलिए बता रहे हैं क्योंकि पाकिस्तान में, अभी यहाँ पर मैं बोर्ड में लिखा हूँ कि पाकिस्तान में कभी सैनिक तख्ता पलट, कभी सैनिक तानाशाही, तो कभी लोकतंत्र, कभी लोकतंत्र, तो कभी सैनिक सैनिक तानाशाही। आखिर ऐसा होता क्यों है, इसका वजह क्या क्या है, इन सारे चीज़ों के बारे में आज आपको हम बताएंगे। समझ रहे हैं जी? चलिए, पाकिस्तान उन्नीस सौ सैंतालीस में बनने के बाद, उन्नीस सौ सैंतालीस में पाकिस्तान बन गया। उन्नीस सौ सैंतालीस में पाकिस्तान बनने के बाद आज तक का इतिहास है, दो हज़ार चौबीस चल रहा है, उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर के दो हज़ार चौबीस तक आज तक पाकिस्तान का इतिहास है कि पाकिस्तान में जितने भी सरकारें बनी हैं, जितने भी सरकारें बनी हैं आज तक वहाँ के, किसी भी पाकिस्तान की सरकार ने आज तक अपना कार्यकाल पूरा नहीं कर पाया। ये पाकिस्तान का इतिहास है, याद रखना। किसी भी सरकार ने आज तक अपना कार्यकाल को पूरा नहीं कर पाया। जैसे भारत में सरकार बनती है, भारत में सरकार बनती है तो अपना कार्यकाल पूरा करता है ना जी, पाँच साल का कार्यकाल पूरा कर सकता है, करता है। लेकिन पाकिस्तान की सरकार ने आज तक अपना कार्यकाल को पूरा नहीं कर पाया है। खैर, आज मैं आपको बताने के लिए जा रहा हूं कि पाकिस्तान के निर्माण के बाद से यहां पर देखिए, पाकिस्तान में जो सबसे पहली जो सरकार जो बनी थी उन्नीस सौ सैंतालीस के सबसे पहली सरकार जो बनी जनरल अयूब खान, वो भी जनरल अयूब खान की सरकार बनी तो कौन सी? सैनिक शासन, सैनिक तानाशाही। सैनिक तानाशाही समझते हैं ना? सैनिक तानाशाही का मतलब होता है कि पाकिस्तान के शासन पर सैनिकों का वर्चस्व उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर के आज तक है, और आगे आने वाले सौ साल के बाद भी मतलब ये सैनिकों का वर्चस्व पाकिस्तान के हुकूमत पर रहेगा। इससे छुटकारा कभी पाकिस्तान तो पा ही नहीं सकता, कभी नहीं पा सकता है। इसका वजह है, इसके वजह के बारे में भी बताएंगे आप लोगों को। तो पहला सरकार कौन बना था? जनरल अयूब खान, जो किस प्रकार की सरकार थी? सैनिक तानाशाही। भारत जैसे आज़ाद होता है, लोकतांत्रिक सरकार बनता है, लेकिन पाकिस्तान में सैनिक तानाशाही की सरकार बनती है, पहली सरकार। दूसरी सरकार कब बनती है पाकिस्तान में? दूसरी सरकार जनरल याह्या खान, जनरल याह्या खान। लेकिन गजब नहीं है, पाकिस्तान के जितने भी सारे जो हुक्मरा हुक्मरान हुए हैं, जितने भी सारे हुक्मरान हुए, जितने भी, कितना स्मार्ट स्मार्ट नाम है, देख तो कितना सुंदर सुंदर नाम है, सुनने में अच्छा लगता है ना। लेकिन इन चोट्टा लोगों का काम, जितना नाम अच्छा लगता है सुनने में, एकदम शानदार, एकदम लाजवाब लगता है, काम लेकिन उतना ही घटिया है इन लोगों की, उतना ही घटिया काम भी है। कितना सुंदर सुंदर नाम है, general Ayub Khan, general Yahya Khan, Zulfikar Ali Bhutto, general Ziaul Haq, Benazir Bhutto, general Pervez Musharraf. कितना महान महान नाम लगता है सुनने में, लेकिन इन लोगों का काम भी उतना ही महान महान घटिया भी है।
समझ रहे हैं जी बात को? महान महान काम <laughs> इन लोगों का घटिया भी है। खैर ये अलग चीज़ है, लेकिन यहाँ पर देखिए दूसरी सरकार कब बनी? जनरल याह्या खान। जनरल याह्या खान, ये भी किस प्रकार की सरकार बनी? सैनिक ताना। लोकतंत्र का अभी तक कोई ठोर ठिकाना नहीं है पाकिस्तान में। दो हुकूमत बन गई, दो सरकारें बन गई हुकूम कहाँ पर सरकार पाकिस्तान में, लेकिन अभी तक क्या वहाँ पर कहीं पर लोकतंत्र का किरण दिखता है? लोकतंत्र की रोशनी दिखती है कहीं पर? लोकतंत्र की रोशनी कहीं पर भी नहीं दिख रही है अभी तक। दो सरकार बन गई, तो इसका मतलब यह हुआ कि पाकिस्तान में प्रथम बार जनता के द्वारा निर्वाचित सरकार जो बनी जी ना, वह था सन उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में। सन उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में पाकिस्तान बना सन उन्नीस सौ सैंतालीस में, और प्रथम बार वहां पर जनता के द्वारा चुनी हुई सरकार सन उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में बनती है। किसके नेतृत्व में? जुल्फिकार अली भुट्टो के नेतृत्व में प्रथम निर्वाचित सरकार बनता है, जुल्फिकार अली भुट्टो के नेतृत्व में। समझ रहे हैं जी? एक बात जान लो, आखिर पाकिस्तान जो बना है भारत से ही, तो भारत क्या है? बाप है कि नहीं? और पाकिस्तान क्या हुआ? बेटा हुआ। और जो बाप अपने बेटे पर नजर रखना, उसकी देखभाल करना जो बाप छोड़ देता है, वह बाप, वह बेटा जो है बिगड़ता जरूर है, वह बेटा बिगड़ जाता है ना। ठीक भारत ने यही किया आज तक, यही किया है। उधर तो 2014 के पहले जितने भी सरकारें थी पाकिस्तान की, चाहे जितनी भी मतलब हरकत कर ले उसकी देखरेख जरूर करता था, लेकिन 2014 के बाद से बाप ने पाकिस्तान के ऊपर देख रेख करना बिल्कुल पूरी तरह से एकदम छोड़ दिया है, एकदम छोड़ दिया है, कुछ नहीं, उसकी कोई किसी प्रकार से मदद नहीं कर रहा है भारत। अर्थात बाप ने बेटा को एकदम पूरा छूट दे दिया कि जा तू गड़ो मरो हैरो, कोई मतलब नहीं है। 2014 से लेकर के अभी तक भारत ने पाकिस्तान के साथ कोई वार्ता नहीं किया है। अर्थात कहने का मतलब है कि बाप ने अपने बेटा को बहने के लिए छोड़ दिया, जा बह जाए एकदम सुखली टाण में बह जाओ, उसरी नदिया में बह जाओ, कोई मतलब <laughs> नहीं है। क्या जी? जुल्फिकार अली भुट्टो की सरकार बनी कब? सन उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में, उन्नीस सौ सतहत्तर तक चली। समझ रहे हैं बात को? कितना सुंदर सुंदर नाम है छोटा लोगों का, है ना जी? जुल्फिकार अली भुट्टो, जुल्फिकार अली भुट्टो, यहां तक समझ गए। अब चौथी सरकार जो बनती है पाकिस्तान में, जनरल जियाउल हक। प्रथम बार यहाँ पर लोकतांत्रिक सरकार बनी, जनता ने वोट दे करके जुल्फिकार अली भुट्टो को सरकार चुना, लेकिन जनरल जियाउल हक ने क्या कर दिया, उस जनता के द्वारा चुने गए सरकार को धकिया के हटा दिया, चल दूर हट, बड़ा एकदम वोट दे करके एकदम जनता द्वारा निर्वाचित सरकार बन करके आया। तुरंत अंदर सैनिक शासन वहां पर फिर से लागू हो गया और ये जनरल जियाउल हक ने फिर से धकिया करके हटा दिया, फिर से वहां पर सैनिक तख्ता पलट हो गया।
मतलब कभी लोकतंत्र तो कभी सैनिक तानाशाही, कभी लोकतंत्र तो कभी सैनिक तानाशाही। लोकतंत्र अभी तक स्थापित हो पाया है पाकिस्तान में? भारत आजादी से लेकर के अभी तक लोकतंत्र पूरे विश्व में मदर ऑफ डेमोक्रेसी का डंका पीटता है। भारत पूरी दुनिया में लोकतंत्र की मदर ऑफ डेमोक्रेसी का डंका पीटता है कि भारत जो है सब मदर ऑफ डेमोक्रेसी है, लेकिन पाकिस्तान जो है सैनिक तख्ता पलट तो लोकतंत्र, लोकतंत्र तो सैनिक तख्ता पलट। इस प्रकार की उसकी इतिहास रही है। और मैं दावे के साथ कह देता हूं कि पाकिस्तान आने वाले 50 साल के बाद, 100 साल के बाद भी पाकिस्तान में लोकतंत्र मजबूत होने वाला नहीं है, इस बात की मैं गारंटी दे देता हूं। कभी वहां पर पाकिस्तान में लोकतंत्र मजबूत नहीं होगा। इसके पीछे वजह है। देखो, दुनिया की कोई भी देश जो है ना इतिहास से सीखता है, इतिहास से सीखता है। हम सभी लोग इतिहास से सीखते हैं ना कि हमारे इतिहास, हमारे पुराने ज़माने में से 200 साल पहले, 300 साल पहले, 400 पहले साल पहले हमारे पूर्वज कैसे थे, हमारे देश के हालात क्या थी, उस इतिहास से सीखते हैं। पाकिस्तान के जनता भी अपने देश के इतिहास से सीखेगी। क्या क्या सीखेगी? फिर बेटा पाकिस्तान में तो कभी लोकतंत्र कभी सैनिक तंत्र, कभी लोकतंत्र तो कभी सैनिक तानाशाही है। हमारे देश का यही इतिहास है। चल कभी सैनिक तख्ता पलट कर देते हैं, बस ले हो गलो सैनिक तख्ता पलट कर दो। भारत के लोग कभी ये सैनिक तख्ता पलट के बारे में सोच भी नहीं सकता है, क्योंकि भारत की लोकतंत्र इतनी मजबूत है, भारत की लोकतंत्र की जड़ें इतनी मजबूत है कि भारत में कभी सैनिक तख्ता पलट और सैनिक शासन की बात को कभी भूल से भी नहीं सोच सकता है, भूल से भी नहीं सोचेगा। समझ रहे ना बात को? देखिए, जनरल जियाउल हक ने किसकी सरकार को हटा दिया? प्रथम निर्वाचित सरकार को, जुल्फिकार अली भुट्टो की सरकार को टाटा बाय बाय जा हो गया, छुट्टी कर दिया। किसने? जनरल जियाउल हक ने। बात समझ में आ रही? अब जो पांचवी सरकार जो बनती है, यहाँ पर पांचवी सरकार जो बनती है बेनजीर भुट्टो की, बेनजीर भुट्टो, बेनजीर भुट्टो कौन? जुल्फिकार अली भुट्टो की बेटी बेनजीर भुट्टो, बड़ी स्मार्ट थी एकदम। 2008 में हो गया एकदम काम तमाम कर दिया लोग, मोड़ा दिया बम ब्लास्ट में, कारवे पूरा एकदम उड़ा दिया पाकिस्तान में जुल्फिकार अली भुट्टो की, नहीं बेनजीर भुट्टो की। अब इसकी बेटी बनती है जुल्फिकार अली बेटी की, की मतलब बेटी बनती है बेनजीर भुट्टो। इसने फिर दोबारा लोकतांत्रिक सरकार बनाने की कोशिश की और लोकतांत्रिक सरकार बनाई भी सन 1988 ईस्वी में, लेकिन इस लोकतांत्रिक सरकार को फिर परवेज जनरल मुशर्रफ ने चट्टाने निगल गया।
परवेज जनरल मुशर्रफ उस वक्त पाकिस्तान का राष्ट्रपति था और पाकिस्तान के उस वक्त के प्रधानमंत्री नवाज शरीफ थे। और नवाज शरीफ की, नवाज शरीफ को क्या कर दिया, उसको भी जबरदस्ती धकिया दिया, प्रधानमंत्री के पद से उसको हटा दिया और परवेज जनरल मुशर्रफ ने वहां पर फिर से सैनिक तख्ता पलट करके फिर से सैनिक तानाशाही को स्थापित कर दिया, फिर से सैनिक तानाशाही को स्थापित कर दिया। मैं एक बात बता देना चाहता हूं, जानते हो 26 जुलाई सन 1999 ईस्वी की बात है। 26 जुलाई सन 1999 ईस्वी में भारत और पाकिस्तान के बीच करगिल का युद्ध चल रहा था। भारत और पाकिस्तान के बीच करगिल का युद्ध चल रहा था। अमेरिका पाकिस्तान को चोटा बहुत साथ दे रहा था। अमेरिका ने भारत के ऊपर उस वक्त के हमारे देश के प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी और मिसाइल मैन ऑफ इंडिया के नाम से प्रसिद्ध एपीजे अब्दुल कलाम दोनों की इस तिगड़ी ने पाकिस्तान के हालात खराब करके रख दिया था। अमेरिका ने भारत को यह खुली चुनौती दे दिया था कि तुम पाकिस्तान के साथ युद्ध मत करो, युद्ध तुम बंद करो। अमेरिका भारत के ऊपर दबाव दे रहा था कि भारत को चाहिए कि करगिल युद्ध बंद कर देना चाहिए। अटल बिहारी वाजपेयी ने अमेरिका के अमेरिका के राष्ट्रपति को कहा कि क्यों बंद करें, क्यों बंद करें, पाकिस्तान के साथ मैं युद्ध में क्यों बंद करूं? अमेरिका के राष्ट्रपति ने, अरे पाकिस्तान के पास एटम बम है, परमाणु बम गिरा देगा, बर्बाद हो जाओगे। अटल बिहारी वाजपेयी ने खुली चुनौती दे दिया पाकिस्तान को और अमेरिका हुकूमत को खुली चुनौती दे दिया कि बोल दो पाकिस्तान से हमारे देश में परमाणु बम को गिरा दे। मैं दावे के साथ कहता हूं कि कल पाकिस्तान की आवाम कल का सूरज नहीं देख पाएगा, कल का सूरज नहीं देख पाया। और इस प्रकार से भारत ने करगिल युद्ध को जीता था, पाकिस्तान को रगड़ रगड़ करके मारा था, रगड़ करके मारा था। समझ रहे इस बात को? खैर, जनरल परवेज मुशर्रफ ने फिर से सैनिक शासन लागू कर दिया और सन 2008 ईस्वी से, सन 2008 ईस्वी से अभी तक पाकिस्तान में जैसे भी, लेकिन लोकतंत्र वहां पर चल रहा है, जनता के द्वारा चुनी हुई सरकार वहां पर चल रही है। कहां पर? पाकिस्तान में। लेकिन इस बात की भी गारंटी मैं देता हूं कि पाकिस्तान की आवाम को भी यह पता नहीं होगा और पक्का पाकिस्तान के हुकूमत करने वालों को भी यह पता नहीं होगा कि कब पाकिस्तान में सैनिक तख्ता पलट हो जाएगा। इस बात की गारंटी दुनिया के कोई भी देश नहीं दे सकता। कभी भी पाकिस्तान में सैनिक तख्ता पलट हो सकता है। समझ रहे हैं बात को? इस प्रकार से अर्जुन ने बताया क्या पाकिस्तान में लोकतंत्र नहीं है, क्या है? भ्रष्ट तंत्र है, सैनिक तंत्र है। समझ रहे हैं जी? सैनिक तंत्र है। चलो देखो।